हाल के दिनों में प्रदेश के कई जिलों में जहरीली शराब से लोगों की मौतें हुई हैं। क्या पंचायत चुनाव के चलते अब जहरीली शराब की खेप उत्तर प्रदेश में आ रही है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ उत्तर प्रदेश के आबकारी मंत्री Ram Naresh Agnihotri जी हैं। सर, हमने देखा है पिछले कुछ दिनों में उत्तर प्रदेश के कई जिलों में, अभी हाल ही में प्रतापगढ़ में भी इस तरह के मामले सामने आए जहां पर जहरीली शराब से लोगों की मौत हो गई, उससे पहले अन्य जिलों में। क्या पंचायत चुनाव का कनेक्शन है?
पंचायत चुनाव का कनेक्शन है कि नहीं है ये तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन ये घटनाएं छुटपुट घटती हैं। कड़ी कार्रवाई हमारी सरकार कर रही है। विभाग का जो हमारा प्रवर्तन का काम है वो भी पूरी गति से चल रहा है। चेकिंग हो रही है, धरपकड़ हो रही है, जेल भेजे जा रहे हैं, मुकदमे कायम हो रहे हैं। फिर भी बरसों का बिगड़ा हुआ हाल है। कहीं न कहीं किसी ज़िले में ऐसी घटनाएं देखने को मिल जाती हैं जो दुखद है, जिन पर मैं संवेदना व्यक्त करता हूं जो मरे हैं उनके प्रति, और भविष्य में ऐसी घटनाएं न घटें इसके लिए पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन और आबकारी विभाग ये मिलकर संयुक्त अभियान सभी जिलों में चला भी रहे हैं और चलाएंगे भी।
कुछ जगहों पर आबकारी अधिकारी जो हैं उन पर भी लापरवाही उनकी सामने देखने को मिलती है। अभी आपने प्रतापगढ़ के मामले में सस्पेंशन भी किया है और कई जगहों पर अब हम देख रहे हैं दूसरे राज्यों की भी शराब आ रही है। इसीलिए हमने पूछा कि क्या पंचायत की वजह से तो नहीं ये काला काला कारोबार एक बार फिर तेजी पकड़ रहा है?
नहीं, दूसरे राज्यों से तो ना के बराबर आ रही, वो तो बंद हो गई। ये जो लोकल मेड शराब है, zehrili sharab जिसे कहते हैं, खींचने वाली, उसमें जब अल्कोहल की मात्रा ज़्यादा पड़ जाती केमिकल से, आजकल कोई केमिकल आता है ऐसा मुझे बताया गया है दिल्ली बम्बई से, उस केमिकल से लोग बनाते, पहले सीरा से बनाते थे कच्ची शराब, लेकिन अब केमिकल से बनाने लगे। वो केमिकल की मात्रा जब ज़्यादा पड़ जाती है तभी लोगों की मौत हो जाती है।
तो आप अपने विभाग में अधिकारियों को आपने क्या निर्देश दिया है?
कड़े निर्देश दिए गए, छापे मारे जा रहे हैं, लेकिन प्रदेश बहुत बड़ा है, चौबीस करोड़ की आबादी है, कहीं ना कहीं छूट जाते हैं लोग। कार्रवाई कड़ी करने का प्रयास हमारा विभाग कर रहा है, प्रशासन कर रहा है, और ऐसे हर हालत में हम रोकेंगे।
सर, 2017 में जब सरकार आई तो कैबिनेट में एक प्रस्ताव लाया गया था कि जब जहरीली शराब से अगर मौत होगी तो जो आरोपी होगा या जो जिसको सजा मिलेगी उसको मौत की भी सजा का प्रावधान किया गया था। पर चार साल में हमने नहीं देखा कि किसी को मौत की सजा इस मामले में दी गई हो, जबकि हादसे बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, सौ दो सौ लोगों की जान भी जा चुकी है।
अब ये न्यायालय का काम है, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते। सजा देना न्यायालय का काम है। माननीय न्यायालय जैसा भी निर्णय करेगा उसी के अनुसार होगा।
लेकिन पंचायत चुनाव करीब ऐसे में आप निर्देश आपने दिए हैं अधिकारियों को कि और सतर्कता बरतें, होली भी करीब आ रही है अब तो।
कड़े निर्देश दिए, अभी एक सप्ताह पहले ही बैठक करके पूरे प्रदेश के अधिकारियों को, छोटे बड़े सबको बुलाया था और उनको कड़े निर्देश दिए गए कि किसी भी कीमत पे ये घटनाएं न घटने पाए।
आपने जो बात कही कि पिछली सरकारों में गड़बड़ियां थीं, क्या अधिकारियों पे, कर्मचारियों पे अभी वही खुमारी छाई हुई है क्या? काम का तरीका वो नहीं बदल रहे हैं क्या आपके विभाग में?
नहीं नहीं, तरीका काफ़ी बदला है और पहले से सुधार भी है। राजस्व भी हमारा दो गुने से ज़्यादा बढ़ा है, लेकिन और जो बाहरी प्रांतों की शराब आती थी वो भी रुकी है, लेकिन अभी भी कुछ घटनाएं घट जाती हैं जो दुखद हैं, उनको भी हम रोकेंगे।
तो ये आपने सुना क्या कहना है आबकारी मंत्री Ram Naresh Agnihotri का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि इस तरह की घटनाओं में काफ़ी कमी आई है, लेकिन अभी भी कुछ घटनाएं जो हो रही हैं उसको भी रोकने के निर्देश अधिकारियों को दिए गए हैं। कैमरा पंकज निगम के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।